देखते हुए कि आज किस्सा कुर्सी का मुद्दा है, सड़क का, सुरक्षा का, स्वास्थ्य का, रोजगार का।
दिल्ली के लिए सारी यात्रा फ्री है। यहाँ से अगर देहरादून से जाना पैंतीस रुपए महिला हो उसका किराया दे।
इन्होंने गन्ने किसान का एक रुपए तक नहीं बढ़ाया।
आपने एग्रीमेंट ही ऐसी की है, अपनी बिजली आपने पहले बांट दी, फिर ऊपर वहां से खरीद रहे हो। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मेरे साथ खास मेहमान आज होगी जनता। आज जनता के प्रतिनिधि कुछ हमारे हमारे साथ सम्मिलित हैं और आप देखेंगे सीधे से उनके पास अब चलते हैं और देखते हुए हैं कि आज किस्सा कुर्सी का। और हमारे साथ है सबसे पहले आम आदमी पार्टी के, आम आदमी पार्टी से अपना परिचय आप अपने आप ही देंगे।
राजू मौर्य, आम आदमी पार्टी से आप।
राजू मौर्य साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत। कांग्रेस से आप बैठे हैं।
नमस्कार, मैं गौरव सिंह, मैं जिलाध्यक्ष हूँ कांग्रेस कमेटी का।
गौरव सिंह जी का बहुत बहुत स्वागत। और यूकेडी से हमारे साथ हैं।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, मेरा नाम प्रमोद डोभाल है और मैं कार्यकारी अध्यक्ष हूँ।
प्रमोद डोभाल जी का बहुत बहुत स्वागत। अब हमारे बीच आप पहुंचे हैं बीजेपी से और अपना परिचय खुद ही देंगे।
मैं करण बोरा, पूर्व राज्य मंत्री।
करण बोरा जी का बहुत बहुत स्वागत। करण बोरा जी, आज पहली बार हमने विधानसभा से शुरू करा और आप आज ही लेट हैं, ऐसा क्यों?
एक्चुअली ज़्यादा लेट नहीं है, <laughs> चार बजे का टाइम दिया था, चार बीस पर हम यहाँ पहुँच गए।
पूछ रही है आपसे?
जी जी जी। हाँ। तो व्यस्तता तो होगी, आप समझते हैं ना, काम कर रहे होंगे तभी लेट हुए।
चलिए चलिए, आज बात करेंगे हम किस्सा कुर्सी का। बात बात पे ये बात होती है जनता से कि जनता हमेशा खड़ी रहती है। हमने आज वैसे प्लान किया था कि कुर्सी नहीं रखेंगे, कुर्सी किस्सा ही कुर्सी का है तो कुर्सी नहीं रखेंगे, पर नेताओं ने अपनी कुर्सियां खुद अरेंज कर ली हैं आज। तो सभी लोगों ने अपनी अपनी कुर्सियां। मुद्दा है सड़क का, सुरक्षा का, स्वास्थ्य का, रोजगार का। तो आज हम इन सब बातों को जनता से डायरेक्ट सवाल करेंगे कि आप अपने प्रतिनिधि से सीधा सीधा पूछें कि आप क्या चाहते हो, क्या हुआ है और क्या वादे जो आपने किए थे क्या वो पूरे हुए हैं या नहीं। आप जनता के बीच से लेते हैं। आप अपना शुभ नाम बताएं भाई साहब।
नहीं अहमद।
नहीं अहमद साहब, आप किस पार्टी को बिलोंग करते हैं?
देखिए, सबसे पहली बात, हम जो है जनता में से आपने कहा सवाल पूछते हैं तो जनता ही समझिए, ठीक है, पार्टी का फेवर तो बाद में आता है।
जी, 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 जी। जी जी
जी। तो सवालात जो है मैं पूछना चाहूँगा अपनी सरकारों से कि हमारे क्षेत्र का एकमात्र एक सरकारी हॉस्पिटल और वो आज सिर्फ रेफर सेंटर बना दिया गया है।
जी। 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 जी, जी, जी। आप थोड़ा जोर से बोलेंगे या थोड़ा और पास आ जाइए, शायद आपका सवाल उनको समझ में नहीं आया होगा।
हाँ
जी, सवाल आपसे है, बीजेपी से सवाल है इनका।
सवाल तो सरकार से ही होंगे।
जी।
खैर बहरहाल तो मेरा सवाल सबसे बड़ा तो ये है कि हमारे क्षेत्र का एकमात्र सरकारी अस्पताल एक प्राइवेट हॉस्पिटल को पीपीपी मोड चलाने को दे दिया और वो सिर्फ और सिर्फ एक रेफर सेंटर बन करके रह गया है।
जी।
तो बात तो होनी चाहिए थी कि उसके उच्चीकरण की, सुविधाएं बढ़ाने की, लेकिन वो सिर्फ जो है रेफर सेंटर बन करके रह गया है।
इनका कहना है कि ये सेंटर सिर्फ रेफर सेंटर बन के रह गया है, तो आप इस बात से सहमत हैं या नहीं?
नहीं नहीं, देखिए इनका ये इनकी सोच अपनी जगह होगी, जो जिस एंगल से ये सोच रहे होंगे वो इनका अपना विषय है।
नहीं नहीं, ये जनता है, ये जनता है।
जन नहीं नहीं, मैं जनता की बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन हमारा सोचना है कि ये जो हॉस्पिटल है इस अभी नए स्वरूप में है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म
आप देख रहे होंगे इसमें काफ़ी सुविधाएं हो चुकी। अभी चार दिन पहले भी एक पैंतीस लाख का एक वाहन जिस जो पूरी आधुनिक सुविधाओं से लैस है, वो हमारे इस क्षेत्र के माननीय विधायक पूर्व मुख्यमंत्री जी ने उपलब्ध कराई है।
हम्म हम्म
इसके अलावा अनेकों सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध कराई गई है जिससे यहाँ की जनता को सुविधा मिल रही है। आप देख रहे होंगे, आप भी स्वयं भी जा करके देख सकते हैं। और ये तो सबके सामने है, जो चीज़ धरातल पे है वो किसी छुपाई नहीं जा सकती।
चलिए चलिए चलिए, आपसे पूछ ले, आप आम आदमी पार्टी वादों की सरकार।
जी वादों की सरकार नहीं है, आम आदमी पार्टी काम की सरकार है।
जी बताएं। जी जी।
जो कहते हैं वो करते हैं।
नहीं, जो इन्होंने कहा वो इन्होंने किया?
जी देखिए, बीजेपी बहुत कुछ कहती है, मोदी जी भी बहुत कुछ कहते हैं, त्रिवेंद्र रावत जी रहे उन्होंने भी बहुत कुछ कहा, वर्तमान मुख्यमंत्री जी भी कह रहे हैं।
जी। जी जी। जी।
वास्तविकता यह है कि डोईवाला का एकमात्र जो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, आज वहां पर शुगर टेस्ट करने की व्यवस्था भी नहीं है।
हम्म
इतना बुरा हाल है। और कोई मेजर प्रॉब्लम अगर आ जाए तो सीधे सीधे उसको रेफर कर दिया जाता है।
ये मुद्दा आपने अभी उठाया है या चार साल पहले से उठा रहे हैं?
देखिए, ये मुद्दे लगातार क्षेत्र की जनता, क्षेत्र के जनप्रतिनिधि और तमाम लोग उठा रहे हैं, लेकिन सरकार है कि सब कुछ पीपी मोड पर देने को आमादा है, सब कुछ पीपी मोड पर दिया जा रहा है, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर हो या राज्य स्तर पर।
डोईवाला डोईवाला क्षेत्र जो है अपने आप में बड़ा हॉट माना जाता है। कोई भी मुख्यमंत्री हो या कोई भी बड़ा नेता डोईवाला सबसे पहले आना चाहता है। तो कांग्रेस, आप हमारे सामने बैठे हैं।
देखिए, सबसे पहले अभी ये अस्पताल की, डोईवाला अस्पताल की बात हो रही है।
जी जी
मैं कहना चाहूँगा, जब ये पीपीपी मोड पे देने की बात इस सरकार ने करी थी तो उस समय भी कांग्रेस द्वारा एक बहुत बड़ा आंदोलन इस क्षेत्र में किया गया था, लेकिन उस इतना आंदोलन होने के बाद, उसमें इतनी बड़ी जनता की भागीदारी होने के बाद भी इन्होंने उसको हॉस्पिटल को पीपीपी मोड में दिया।
जी जी
और दुर्भाग्य तब होता है कि जितनी भी सरकार का जो बजट इस अस्पताल को, आपने हॉस्पिटल तो दे दिया है हिमालयन हॉस्पिटल को, पैसा लगा रही है सरकार, चाहे वो जिला योजना का पैसा लग रहा हो, चाहे वो राज्य योजना का लग रहा हो, या बिल्कुल नहीं।
जी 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 मतलब आप संतुष्ट आप संतुष्ट नहीं है। जी यूकेडी जिनका सबसे बड़ा योगदान उत्तराखंड बनाने में, आज पार्टी कहीं बिखरी हुई नजर आती है, नेता का कुछ पता नहीं, पार्टी में कोई अध्यक्ष नहीं ढंग से कि जो बोल सके कि पार्टी एकजुट है। कहीं
नहीं, पार्टी हमारी बिखरी नहीं, पार्टी हमारी एकजुट है और हमारा शीर्ष नेतृत्व जो अभी है बहुत अच्छा काम कर रहा है।
हम्म हम्म
लोगों के घर घर तक हमारी जो जनता के प्रति जो जो सहानुभूति जनता हमारे प्रति दिखा रही है, उसके लिए हम जनता का आभार धन्यवाद करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और ऐसा नहीं है, बाकी अगर मैं बात करूं भारतीय जनता पार्टी की, तो सबका साथ सबका विकास, सबका साथ तो इसमें तो एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है, लेकिन सबका विकास की अगर मैं बात करूं तो मैं डोयाला विधानसभा की सब सबसे पहले बात करूंगा। डोयाला विधानसभा में एक हल्द्वानी गांव है दूरस्थ क्षेत्र में, वहाँ आज भी मूलभूत सुविधाओं से ग्रामीण ग्रसित है। बिजली, पानी, स्वास्थ्य, सड़क।
नहीं नहीं नहीं, उत्तरा उत्तराखंड में उत्तराखंड में बिजली, पानी, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य पे क्वेश्चन हो सकता है, बिजली पानी पे तो मेरे को लगता है कोई क्वेश्चन है नहीं। है जी, आप बताएं जरा, कुछ बिजली पानी पे कुछ है?
सर बिजली पानी के तो आजकल ये व्यवस्था है कि बिजली भाजपा सरकार जब से आई तब से ज़्यादा बार आ रही है।
अच्छा।
और क्योंकि जाती ज़्यादा टाइम है तो आती भी ज़्यादा टाइम है।
अच्छा, जाती है तो आती है।
हाँ बिल्कुल, साथ में।
बहुत बढ़िया। आप बताएं जी, बिजली जा रही है या आ रही है?
बहुत बुरी व्यवस्था है।
बंद बूझ बंद बूझ हो रहा है।
बिल्कुल, कहना इनका भाई का, छोटे भाई का कि आ रही ज्यादा बार है, तो आप समझ रहे होंगे।
मतलब पता नहीं लग रहा है कि बिजली गई। तो बिजली पे तो मैं समझता हूँ समस्या है उत्तराखंड में, क्योंकि मैं भी उत्तराखंड से ही बिलोंग करता हूँ, इसलिए बिजली की तो कोई समस्या नजर आती नहीं मुझे।
देखिए बिजली तो है यहाँ, बिजली की तो कोई दिक्कत नहीं है, पानी की भी ठीक ठाक व्यवस्था है, पहाड़ में जरूर कुछ समस्या
है। पंडित जी ठीक है, सबको आशीर्वाद चल रहा है सब जी सर।
ठीक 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 है, बिल्कुल बिल्कुल
कुछ क्षेत्र है जहाँ पे बिजली की समस्या अभी भी खड़ी है।
जी, कुछ थोड़ी बहुत समस्या, थोड़ी बहुत।
बस बिजली तो कभी आती है कभी नहीं आती।
जी जी। तो एक चीज में तो पास होते हैं बीजेपी वाले कि बिजली की समस्या तो नहीं है, स्वास्थ्य की समस्या जो है वो आपके सामने सभी लोग पार्टियां आपके अगेंस्ट में खड़ी हैं स्वास्थ्य में। स्वास्थ्य आपके आज जितने भी बड़े बड़े नेता हैं वो भी इलेक्शन आज डोईवाला से लड़ना चाहते हैं, कोई गैरसैंण जाके इलेक्शन नहीं लड़ना चाहता, क्यों?
देखिए, जहाँ तक स्वास्थ्य की बात है, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने आयुष्मान योजना जो चलाई थी उसका लाभ पूरे देश को मिल रहा था। विशेषकर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने उत्तराखंड के प्रत्येक परिवार को आयुष्मान कार्ड की सुविधा दी और हजार हजारों लाखों लोगों अभी उसके उस, पूरी ले रहे हैं, उसका लाभ ले रहे हैं।
चलिए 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 पूछते हैं कि यहाँ से त्रिवेंद्र सिंह रावत जी आपके मुख्यमंत्री भी रहे और आपके विधायक भी रहे, कितना कितनी बार आप लोगों ने उनको देखा है यहाँ पर, कितनी बार आप लोगों की जनता के बीच में वो लोग आए हैं? पंडित जी आप बताएं, आप सच बोलेंगे, मंदिर में खड़े हैं
अभी दो तीन दिन पहले ही आए थे यहाँ।
अच्छा, हाँ।
समझ गए। और
पाँच साल में कितनी बार आए?
वो आते ही रहते, उनका क्षेत्र है, ये गृह क्षेत्र है।
चलिए, मुझे समर्थक लग रहे हैं, ये ये बीजेपी के समर्थक लग रहे हैं।
सर मैं सबसे पहले प्रचार मैंने शुरू किया था उनका बसंत ढाबे से शुरू। नहीं नहीं सुनो, उसके बाद आज तक मैंने शकल नहीं देखी।
अच्छा अच्छा, चलो,
अगर आप कांग्रेस वालों से पूछोगे तो वो तो मना ही करेंगे ना आपको कि है ही नहीं है। ठीक है, हम भी ऐसे बीजेपी से हैं, वो आते हैं और हाँ
बीजेपी से आप जी।
सर देखिए,
कोई दिखाई नहीं दे रहा है, यूकेटी का कोई दिखाई नहीं दे रहा है।
देखिए आता आना आना जाना तो
अरे आप, आप
हम दोनों पार्टी की बात करते हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो कांग्रेस हो पाँच पाँच साल दस दस साल दोनों ने राज किया, लेकिन आंकड़ा वही है, मतलब जो है विकास ढाके तीन पात है।
जी। जी, हम्म, हाँ हाँ,
अपना विकास उन्होंने खुद किया, उनके कार्यकर्ताओं का, अपने नेताओं का, बाकी जनता का विकास तो आप धरातल पर आप देख रहे हैं।
अच्छा, जो नेता, जो पहाड़ी में कहावत है, आप आओगे तो क्या लाओगे, हम आएंगे तो क्या खिलाओगे, तो ये ये इनसे सिद्ध होती है।
खनन जी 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 वही है, वही है, सिद्ध बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सिद्ध होती है।
अच्छा चलिए बढ़िया, मतलब ये इस बात सही हो रही है। हमें यूकेडी का यूकेडी का समर्थक कोई नहीं दिख रहा है यहाँ पर। अच्छा यूकेडी वाले हैं आप, अकेले अकेले मोर्चा संभाला हुआ इन्होंने।
हमें सूचना नहीं मिली, हमें सूचना नहीं मिली थी भाई साहब, लेकिन हम सब पे भारी पड़ेंगे, इतना तो निश्चित है।
जी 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 जी,
और रही दूसरी बात आम आदमी की, वो तो यहाँ पे जीरो है और उनका तो यहाँ पे बोलना उचित ही नहीं है।
अच्छा। जी, नहीं नहीं नहीं, देखिए आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी जो है आज अपने सिर्फ वादों के ऊपर यहाँ आई है। और आपसे मैं सीधा सवाल करता हूँ, फ्री क्या है? फ्री
एक आम आदमी का अधिकार है फ्री, इसको आप दूसरी तरीके से ले रहे हैं। जब नेताओं को सत्तर साल से तमाम सुविधाएं मिलती हैं, बिजली मिलता है, पानी मिलता है, गैस सिलेंडर मिलता है, गाड़ी के लिए पेट्रोल मिलता है, किसी को दर्द नहीं होता। किसी के मुझे अपने घर में नहीं, जो विकास की मुख्य धारा के सबसे आखिरी,
आपको अपने घर में क्या फ्री चाहिए? मतलब आपको आपको अपने घर में कुछ फ्री नहीं चाहिए?
मेरे घर में देखिए सुनिए, मैं अगर अपने घर के लिए फ्री करना होता तो शायद मैं भी आज भाजपा और कांग्रेस में होता।
आप भी जनता का ही पार्ट हो ना।
मैं जनता का पार्ट हूं और जनता को जो आवश्यकताएं हैं, जो मूलभूत सुविधाएं थे, हाँ बिल्कुल बहुत सारे,
आम आदमी पार्टी से सीधा सवाल, आम आदमी पार्टी से सीधा सवाल, जनता को फ्री बिजली नहीं चाहिए, फ्री देना है, देना है तो वादा कीजिए कि फ्री एजुकेशन देंगे, फ्री स्वास्थ्य देंगे, बिजली नहीं चाहिए।
ये जनता तय करेगी, ये जनता तय, आप तय नहीं करेंगे पत्रकार महोदय। ये देखिए, ये ये तय, ये ये तय,
क्यों जी? आप बताएं।
बिल, बिल्कुल सही बात है।
ये तय अब जनता करेगी।
हाँ जी
मैं आम आदमी पार्टी की जो यहाँ पे आके जिस तरह से घोषणाएं कर रहे हैं, ये वास्तविकता है कि जिसके पास कुछ नहीं है यहाँ पे वो कुछ भी कह सकता है आके।
जी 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 जी,
लेकिन जो हमारे प्रदेश की जो भौगोलिक स्थिति है और जो वास्तविकता है वो ये है कि आपने 300 यूनिट देने की बात कही, पर हमारे प्रदेश की जो स्थिति ये है कि हमारा जितना उत्पाद है उस उत्पाद से हमारे प्रदेश का पूरा नहीं होता, हम बाहर से बिजली लेते हैं।
हम्म,
इन्होंने कहा हम एक लाख नौकरियां देंगे,
नहीं वो कांग्रेस की देन है, जो उत्पाद जो पूरा नहीं होता वो कांग्रेस की देन है। हमारे यहाँ की बिजली हम नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं आपको क्लियर कर दूं, हमारा जो डैम है वर्ल्ड में, एशिया में सबसे बड़ा डैम है, और उसका हमारे पास कुल मात्र बारह परसेंट शेयर है हमारे उत्तराखंड में, और वो कांग्रेस की देन है।
आप वो डैम बनाए वो कांग्रेस की देन है। कांग्रेस के लिए देश एक बराबर है।
जी।
हम आज इस समय बात कर रहे हैं उत्तराखंड की कि उत्तराखंड में हम कैसे देंगे। अगर हम
तो आपने आपने एग्रीमेंट ही ऐसे किए हैं कि अपनी बिजली आपने पहले बांट दी, फिर ऊपर वहां से खरीद रहे हो उल्टा, एग्रीमेंट ही कुछ गलत है।
आ, आपने बिल्कुल सही कहा है, जिस समय यहाँ पर ये बिजली का अपना श्रीनगर में लगा हो तो उस समय हम लोग uttar pradesh के एक हिस्सा हुआ करते थे और उस समय की जो सरकार थी, जब uttar pradesh से उत्तराखंड बना तो वो उस समय जितने भी एग्रीमेंट हुए वो भारतीय जनता पार्टी के टाइम पे हुए, कांग्रेस के टाइम पे नहीं हुए।
जी जी जी
वो डैम कांग्रेस ने बनाया है।
चलिए अब जन, जनता से पूछ लेते हैं उनको फ्री चाहिए कि नहीं चाहिए। जनता से पूछते हैं भैया बिजली फ्री चाहिए?
जरा जोर से आवाज लगा के बोलिएगा। नहीं चाहिए जनता को बिजली फ्री नहीं, शिक्षा चाहिए, शिक्षा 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 चाहिए। नहीं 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 नहीं, ये सबसे ये नहीं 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 नहीं, आपसे आपसे सीधा क्वेश्चन है, सीधी सीधी बात है।
ऐसे तो उधर से भी सो नहीं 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 नहीं, जब भाजपा कांग्रेस के कार्यकर्ता हो तो मुझे चाहिए, वो कह रहे हैं चाहिए, उधर भी तो जाओ।
आपको किसको चाहिए बिजली, किसको चाहिए आप बताइए जी। आप आपने भी एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आपने भी वादा किया है फ्री देने का,
देखिए, मैं ये ये मैं ये बताना चाहता हूँ कि उत्तराखंड में जो बिजली की स्थिति बहुत अच्छी है।
फ्री देने का वादा आपने भी किया है जी, तो फ्री का वादा आपने भी कर दिया जी।
और नहीं नहीं, फिर मेरी बात सुनिए आप। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये फ्री वाला प्रलोभन वो व्यक्ति दे रहा है जिसके पास कुछ नहीं है।
हम्म।
एक बार को ये सोचा जा सकता है कि जो सरकार में है यदि वो किस कुछ किसी बात को कह रहा है तो वो सार्थकता है उसमें। आप देख रहे होंगे कि ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में भी सब जगह आप रात के समय जाकर के देखेंगे कि सारा जगमग है, सब जगह लाइट है, स्ट्रीट लाइट हर जगह लगी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन आप जो जंगल की साइड से लगते हुए इंटीरियर के क्षेत्र में भी आप देखेंगे कि सब जगह स्ट्रीट लाइट है, बहुत अच्छी सुविधा मिली है। शहरी क्षेत्र को छोड़ दीजिए तो ग्रामीण क्षेत्र में भी अच्छी सुविधा है। हमारे यहाँ के जो सांसद हैं,
रोजगार, रोजगार, रोजगार नहीं जगमगा रहा है।
देख देखिए, रोजगार की दृष्टि से आपको मैं अभी बताना चाहता हूँ, अगर यदि मैं पूरी डिटेल बताऊंगा तो काफी समय लगेगा।
नहीं नहीं, आप
रोजगार की रोजगार की दृष्टि से भारतीय जनता पार्टी सरकार ने बहुत कुछ किया है। और जहां तक ये विकास की बात है, मैं अभी आपको एक बुकलेट और दिखा दूंगा जिसमें विकास के पैंतालीस में उसमें पूरी डिटेल है। उसमें ये सारी चीजें अभी सामने यहाँ पे बताने की आवश्यकता नहीं। रोजगार की दृष्टि से जितना कार्य भारतीय जनता पार्टी की सरकारें कर रही है, केंद्र से लेकर के स्टेट तक।
चलिए, ये कह रहे हैं कि हम धरातल पर उतार रहे हैं, नौकरियां देने का जो वादा किया है वो पूरा करेंगे। कांग्रेस से पूछा जाए, आपके पांच पांच अध्यक्ष पूरे प्रदेश में, क्या बात हो गई?
कांग्रेस इस समय जो हमारे अध्यक्ष हैं, चाहे हमारे जो प्रदेश के अध्यक्ष हैं और हमारे जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं, हमारा मुख्य एजेंडा है कि जो भारतीय जनता पार्टी का जो जिस तरह का जो प्रचार जो चलता है, जो फेक इनका जो प्रचार चलता है, हम उसको किस तरह से उसकी तोड़ दे सकें और जनता तक कांग्रेस की जो विचारधारा है और कांग्रेस ने जो इस प्रदेश को बनाने के लिए काम किया है उसको जनता तक पहुंचा सकें, वो संगठन के माध्यम से, उसके लिए ये हमारी तैयारी है।
हम्म। अच्छा, हम्म।
कि ये जो दिल्ली वाले दल हैं <clears throat> इनका केवल एक ही मकसद है, प्रलोभन की राजनीति।
दिल्ली के दल कौन कौन से, नाम लीजिए।
बस अब समझ गए जिनका जिनकी तरफ मेरा इशारा है।
नहीं नहीं नहीं, सामने बैठे हैं जी जी, दिल्ली, हाँ जी।
दिल्ली वाले दल हमेशा प्रलोभन की राजनीति करते हैं और इनका कोई ये बात बिजली फ्री देने की करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
उत्तराखंड का आम जनमानुस इतना स्वाभिमानी है कि उसको कुछ फ्री नहीं चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
वो टैक्स बढ़ता है इस प्रदेश में, क्यों चाहिए उसको फ्री?
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर हम फ्री की बात करते हैं तो आप स्वास्थ्य की बात करिए, मातृशक्ति आज भी पर्वतीय क्षेत्र में डंडी कंडी के सारे अस्पताल में पहुंच रही है, लेकिन अस्पताल में भी वो सुविधाएं नहीं है।
हम्म। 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 ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, अस्पतालों में भी सुविधाएं नहीं है। आज उत्तराखंड के अगर थोड़ा ऊपर की तरफ चलेंगे आप, उत्तराखंड दो ही भागों में बटा हुआ है, सब मेरे बातों से ऊपर और नीचे हैं। हम लोग आज भी देहरादून के अंदर बोलते हैं कहाँ जा रहा है ऊपर, कहाँ जा रहा है नीचे, तो दो ही भागों में बटा है। सभी नेताओं को बता दूं, उत्तराखंड दो ही भागों में बटा है, ऊपर और नीचे। तो आप इसे ज्यादा भागों में ना बांटें, हम लोगों को सीधा सीधे से जवाब दें। और आप, आपकी, आपकी सरकार, आप, क्योंकि जब भी केजरीवाल यहाँ आते हैं तो ऐसा लगता है लैंड करके तीन चार घोषणाएं करेंगे, इस बार छह कर गए। पिछली बार कर गए थे तो बोला गया कि भैया मैं एक मुख्यमंत्री तुम्हें देने जा रहा हूँ, ऐसा होगा तो मैं ये करने जाऊंगा, वैसा होगा तो मैं ये करूंगा, अगर नहीं होगा तो नहीं करोगे।
देखिए, जिस जगह पे सरकार बनती है तो ही सरकार अपनी कल्याणकारी योजनाओं को लाती है। एक पत्रकार होकर के आप ऐसी सवाल पूछ रहे हैं, बड़ा हास्यास्पद है कि आप नहीं आएंगे तो कैसे करेंगे।
जी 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 हाँ जी, नहीं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि कई बारी कई बारी क्या है,
वो जनता नहीं नहीं जनता देखिए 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 जनता जनता तय करती है सरकार किसके हाथों में देनी है, और जब सर सत्ता में लोग बैठते हैं तो वो तय करते हैं कि किस तरह सरकार चलानी है। अगर हमारा फ्री देने से हमारे भाजपा और कांग्रेस के मित्रों को तकलीफ है, दुख है, तो हरीश रावत क्यों बात करते हैं कि हम सत्ता में आए तो हम फ्री देंगे बिजली?
समाजवादी पार्टी से हैं फुरकान अहमद जी। फुरकान अहमद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो अब मुद्दा काफ़ी आगे बढ़ चुका है और समाजवादी पार्टी की कोई सीट शायद है नहीं, है ना, तो फिर भी आप झंडा लिए घूम रहे हैं इनका, तो कहीं ना कहीं आप समझते हैं कि कुछ ना कुछ है, मुद्दों में कुछ दम है।
सवा, सवाल ये नहीं कि सीट है या नहीं है, सवाल ये है कि साढ़े चार साल बीजेपी की सरकार रही इस राज्य में, और इस विधानसभा में जो माननीय मुख्यमंत्री रहे हमारे विधायक माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी रहे।
जी हाँ जी जी। हम्म। जी।
सवाल सबसे पहले मेरा यह है बीजेपी से है कि आपने साढ़े चार साल में तीन पूर्व मुख्यमंत्री बना दिए।
हम्म। हम्म हम्म
एक पूर्व मुख्यमंत्री के लिए कई लाख रुपए का खर्च हो गया। आपने कम से कम पचास शिक्षित बेरोजगार नौजवानों का पेट काट के एक पूर्व मुख्यमंत्री को दे दिया।
हम्म।
सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि आपने क्यों बदले इतने मुख्यमंत्री।
हम्म।
दूसरा सवाल यह है कि जो सरकार आपस में लड़ रही हो, विधायक मंत्री लड़ रहे हो, मंत्री पूर्व मुख्यमंत्री लड़ रहे हो, जिला अध्यक्ष और महानगर अध्यक्ष लड़ रहे हो, तो वो क्या जनता का काम करेगी, क्या उत्तराखंड का विकास करेगी?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही।
आठ किलोमीटर दूर बच्चे पैदल चल के स्कूल जा रहे हो, इसी विधानसभा में रास्ता ना हो, इसी विधानसभा में महिला और बच्चे दस-दस किलोमीटर से पानी ला रहे हो, तो किस बात के आप मुख्यमंत्री बने भाई?
जी जी जी। तो इनका फुरकान जी का कहना है, इन फुरकान जी का कहना है कि माननीय मुख्यमंत्री जी खोजनीय हो गए हैं, उन्होंने कोई काम नहीं किया, उन्होंने अपने क्षेत्र में काम नहीं किया, अपने क्षेत्र के आसपास काम नहीं किया।
आपने कोई काम नहीं किया इस क्षेत्र में, कोई काम नहीं किया।
तो आप जरा उनकी बातों का ही जवाब दें।
मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि डोईवाला विधानसभा क्षेत्र में इतने विकास के कार्य हुए, आप डोईवाला का इतिहास उठा करके देख लीजिए, उत्तराखंड तो बाद की बात है, इतने जितने भी विकास के कार्य हुए वो सारे धरातल पर है और सारे लोग जितने यहाँ खड़े हैं, इवन दूसरी पार्टियों के लोग भी अभी ये, क्योंकि सामने कोई नहीं बोलेगा, पीठ पीछे कांग्रेस के दूसरी पार्टी के लोग भी बोलते हैं। वास्तव में त्रिवेंद्र रावत जी ने डोईवाला क्षेत्र का बहुत ज़्यादा विकास किया। और आप इंटीरियर के क्षेत्र में भी जाकर के देखेंगे सड़क इतनी अच्छी सड़कें बनी हुई है। ये ये जो है ये बेकार की बात है।
चलिए चलिए, जनता से जनता से सीधा सवाल लेते हैं। कौन कौन अपने अपने नेताओं से सवाल पूछना चाहता है? जी आप पूछिए। आपका सवाल किससे है?
भाई मेरा सवाल है बीजेपी और कांग्रेस से दोनों से ही है।
जी जी जी।
इस 22 साल में 12 साल बीजेपी का कार्यकाल रहा है और 10 साल कांग्रेस का रहा है। और जितना विकास इन्होंने किया है, विकास की बातें कर रहे हैं, उससे ज़्यादा तो इन्होंने मुख्यमंत्री बदल दिए हैं। और जितना ये विकास बता रहे हैं, विकास हुआ है ना, वो दुनिया को दिख रहा है और वो सबको दिख रहा है विकास कि कितना विकास इन लोगों ने किया है। आज भी जनता परेशान है, हर चीज़ के लिए परेशान है। अगर ये बात करते हैं स्वास्थ्य की, अगर बात पे अब आ जाते हैं, जिस दिन इन्होंने पीपी मोड़ पे ये हॉस्पिटल दिया था, आज मैं सबके सामने खुला बात करना चाह रहा हूँ भाई साहब, मैं वो भी मैं जनता के सामने जनता के सामने ओपन करना चाह रहा हूँ उस बात को।
पीपी मोड वाला हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, सवाल हो गया।
इन्हीं का एक कार्यकर्ता जो आज इन्होंने उपाध्यक्ष बनाया हुआ है, वो उस दिन उस पर बैठा हुआ था आंदोलन पे, तो उसने कहा जी हमारी सरकार से क्या बोलते हैं हरीश रावत जी से एक करोड़ रुपए में बात हो रही थी इस हॉस्पिटल को पीपी मोड पे देने की, और कह रहा हमारे उन्होंने हरीश रावत जी ने मना कर दिया। और सुन सर एक मिनट, और आज वो इन्होंने त्रिवेंद्र रावत जी ने दिया है दो करोड़ रुपए में, और आज वही इन्होंने उपाध्यक्ष बना दिया है बीजेपी में।
सवाल छोटा करते हैं, छोटा करते हैं। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, जी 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 जी, जवाब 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 दीजिए जी इनका।
ये ऐसे लोग हैं।
इनकी बात का कोई जवाब नहीं है, क्योंकि अब ये करोड़ों की बात कर रहे हैं तो ये इन्हें ज़्यादा जानकारी होगी, क्योंकि ये तो यही बता सकते हैं कि करोड़ों की बात।
चलिए नेताजी नेताजी कह रहे हैं कि इनका कोई जवाब नहीं। और कोई सवाल, और कोई किसी को सवाल करना है? हाँ जी, आपको करना है।
अभी विकास की बात कर रहे हैं भाई, विकास की बात तो कर रहे हैं सब, लेकिन विकास हमारा भारतीय जनता पार्टी से है।
हाँ जी, आपका सवाल किससे है? अच्छा, सब सब घेर रहे हैं।
विकास तो इन्होंने अपना किया है। आज तुम होल्डिंग देखो, चाहे वो पेट्रोल पंप हो, चाहे बड़े बड़े जितने भी बड़े बड़े हो झंडे झंडे और कितने बड़े होल्डिंग, वो विकास है इनका। बाकी जनता का जाए बाहर में कोई विकास।
अच्छा चलिए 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 चलिए, विकास बड़ा हो रहा है पर विकास नहीं दिख रहा है। जी बताएं।
भैया मैं बीजेपी से सवाल करना चाहूँगा, जिस जगह बिल्कुल जिस जगह डिबेट हो रही उस क्षेत्र में, चाहे वो कुड़का वाला हो, सत्ती वाला हो, मादा वाला हो, तेली वाला हो, खैरी हो, बुल्ला वाला हो, झबरा वाला हो, माननीय पूर्व मुख्यमंत्री और हमारे क्षेत्र के विधायक अपना एक विकास कार्य हमें दिखाएं चलकर, एक दिखाएं।
जी जी, सबका बीजेपी से सवाल है जी। जी जी, चलिए बीजेपी से जवाब, जनता से ही जवाब ले लेते हैं।
मैं बता रहा हूँ, इन्हीं के वार्ड में चालीस लाख का अभी वो बना है यहाँ पे मंदिर में, ठीक है, क्या है आपको पता नहीं क्या बना है?
जी हाँ जी, अच्छा चले, नहीं नहीं नहीं,
नहीं आपको तो पता है, ठीक है। और साढ़े आठ लाख का, साढ़े आठ लाख का इस मंदिर का टीन सेट पास हो चुका है, जिसमें अक्टूबर से काम लगेगा। अब ये चाहेंगे घर घर में इनके पर्सनल काम हो तो वो नहीं हो सकता ना।
घोषणाएं घोषणाएं हुई है। और कोई और कोई
अरे भाई साहब बन चुका है, जाके देखो तो वहाँ पे।
अच्छा, कांग्रेस वाले जवाब देना चाहते हैं। जी जी जी,
देखिए अगर विकास की परिभाषा
जी, हम्म हम्म
जब हमारे अगर आप विकास आप अगर विकास की परिभाषा को सौ मीटर सड़क, दो सौ मीटर सड़क या दस, और वो भी मुख्यमंत्री जो इस क्षेत्र का विधायक भी था और इस प्रदेश का मुख्यमंत्री, उससे ये उम्मीद करते हैं कि सौ मीटर सड़क, दो सौ मीटर सड़क या बीस लाख की कोई योजना अपने विधानसभा क्षेत्र में बना दे और वो विकास हुआ है।
हाँ एक बार शांत हो जाए।
मैं आपको बताना चाहूँगा, डोईवाला विधानसभा के अंतर्गत सबसे पुराने इंडस्ट्रियल एरिया है कुआंवाला और लाल तप्पड़। आज वहाँ की स्थिति यह है कि आपके इस पूरे पाँच साल के टेन्योर में एक भी इंडस्ट्री यहाँ नहीं लगी और उल्टा यहाँ से जो भी थोड़े बहुत छोटे मोटे कारखाने थे वो यहाँ से छोड़कर चले गए।
मुझे लग रहा है विकास पे जो सवाल कर रहे हैं, जो बातें कही जा रही हैं, तो गलत है।
जी जी, अच्छा, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक बार ताली बजनी चाहिए।
विकास बहुत हुआ है, पेट्रोल की कीमत तो सौ रुपये हो गई है, इससे बड़ा क्या विकास चाहिए भाई। और खाद्य तेल हमारे दो सौ रुपये से ऊपर है, तो और कितना विकास चाहिए हमें।
हाँ जी, हाँ जी, जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो खैर इसके बारे में
इन्होंने इन्होंने बहुत बढ़िया मुद्दा और बहुत बढ़िया बात बोली। विकास तो हुआ है, पेट्रोल सौ रुपए,
भाई साहब पाँच लाख पाँच लाख का इलाज फ्री मिल रहा है, ठीक है।
नहीं नहीं,
मैं नहीं नहीं मैं बता मैं बता नहीं हो नहीं गया, मैं बता ना, आयुष्मान कार्ड से ऐसा कोई कांग्रेस वाला नहीं है, कोई आम आदमी का इसके कार्ड ना बना हुआ हो, सबके कार्ड बने हुए हैं, ठीक है। पाँच लाख रुपए यहाँ नहीं रखे, पाँच लाख रुपए, ठीक है। इन्होंने बिजली फ्री दे
जी जी मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से ये सरकारों की जिम्मेदारियां होती हैं, ये सरकारों की जिम्मेदारियां होती हैं कि सभी को स्वास्थ्य सुविधाएं मिले, सबको शिक्षा की सुविधाएं मिले।
अच्छा, महिलाएं, महिलाओं पे, महिलाओं पे प्रश्न उठा, महिलाओं पे, महिलाओं पे बहुत बड़ा बात।
हम हमारा
भाई साहब दिल्ली के अंदर महिलाओं के बस में, ट्रेन में कहीं भी चले जाओ, और दिल्ली के लिए सारी यात्रा फ्री है। यहाँ से अगर देहरादून तक जाना पैंतीस रुपए महिलाओं उसका किराया देती है बस।
अरे क्यों चाहिए भैया फ्री, क्यों चाहिए?
ये आम आदमी पार्टी और यूकेडी से मेरा प्रश्न है,
तो है ये कार्ड का जो पांच लाख का मुद्दा उठा रहे, बीस लाख का इलाज फ्री है।
दिल्ली तो नाव में जा रहे हैं आजकल।
आम आदमी पार्टी कहती है हम बिजली देंगे।
कि एक विधायक को तीन सौ रुपये पाँच सौ रुपये में तीन महीने के लिए रिचार्ज मिलता है, पर पंद्रह हजार रुपये उसे फोन का महंगाई भत्ता मिलता है,
जी हाँ जी,
वो
हाँ जी,
तो वो किस लिए ये बताइए ना, उन्हें फ्री क्यों चाहिए?
किस लिए कौन सी वेट कर रहे हो? तो सौ सौ रुपए का रिचार्ज हो रहा है।
आरटीआई आरटीआई डल चुकी है आपके खिलाफ। जी जी जी,
इस टाइम दिल्ली की वो स्थिति है, बस को छोड़ो, वहाँ पे तो नाव भी चल रही है इस टाइम पे, हर गाँव में पानी आ रहा है,
हाँ, और वो एमसीडी में है, एमसीडी, एमसीडी बीजेपी के पास है।
सब दिल्ली में ही ना, ठीक है।
हाँ जी,
ये मैंने महंगाई के विकास का मुद्दा आपसे पूछा था, आपने इस बारे में जो है पूछना चाहता हूँ कि महंगाई जो बढ़ रही है उसके बिल्कुल बिल्कुल जो है तो ये
सीधा सीधा पूछते हैं उनसे। हाँ, महंगाई पे बात करना चाहेंगे आपसे, पेट्रोल पे, सिलेंडर पे, किराए पे है, रोजगार तो खैर गायब ही है जब इन सब महंगाई के बीच।
आपने नेशनल हाईवे की सड़कों की व्यवस्था देखी होगी। अभी मेरे एक साथी कह रहे थे कि छोटी छोटी सौ दो सौ मीटर सड़क बनाने से कुछ नहीं होता। आप नेशनल हाईवे की स्थिति देख रहे होंगे। आप डोईवाला से यदि अगर हरिद्वार जाएंगे या देहरादून जाएंगे, जहां कभी डेढ़ सौ रुपये का तेल लगता था वो अभी सौ रुपये का लग रहा है और जीरो मेंटेनेंस है गाड़ी की। अब ये विकास का अपने आप में परिचायक है।
देखिए देखिए देखिए, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी से क्वेश्चन, समाजवादी पार्टी कुछ कहना चाहती है।
बोरा जी ने अच्छी सड़क की बात की।
जी जी,
ये सड़क की योजनाएं माननीय मनमोहन जी के समय की है और उस पर इन्होंने थोड़ा लेपा पुत्ती की है और जितना इन्होंने टैक्स लगा दिया, टोल टैक्स पे ये हालात है कि 12 लाख कुछ रुपए रोज पे ये टेंडर हुआ है हमारे डोई वाले का।
हम्म हम्म हम्म।
आपके नेपाली फार्म पे लगाना चाह रहे हैं, आपके हर जगह टैक्स लगाना चाह रहे हैं।
जी जी जी।
आप घर से निकलोगे तो आप पे टैक्स लग जाएगा। बसों का किराया बढ़ गया है, ट्रेन का किराया बढ़ गया है, पेट्रोल महंगा है, डीजल महंगा है, स्वास्थ्य स्वास्थ्य की दवाई मतलब
अच्छा अच्छा, सभी लोग सभी लोग सभी सभी स, एक मिनट जी, वो समझ गए आपकी बात, सारे लोग समझ गए। सभी लोग बात कर रहे हैं स्वास्थ्य पे, शिक्षा पे कोई पूछने वाला नहीं है यहाँ पर। शिक्षा पे, शिक्षा पे
मैं प्रदेश सरकार से तो क्या पूछूं, पहले हमारे भारतीय जनता पार्टी के बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन हमारे विधायक से पूछना चाहता हूं, आपने सीपेट खोला, बहुत अच्छी बात है, आपने एक अच्छा वो इंस्टीट्यूशन खोला, लेकिन एक गरीब बच्चा चालीस रुपए में आईटीआई करता था, उसे क्यों बंद कर दिया आपने?
जी। अरे लो फिर घेर रहे हो जी। हाँ। हाँ।
गरीब का बच्चा अगर पढ़ जाएगा तो आपसे सवाल पूछ लेगा, ये सोच के आपने उसे बंद कर दिया कि वो पढ़ ना पाए।
हाँ।
रोजगार आप सिर्फ अपने नेता पुत्रों को दे सकते हैं कि भाई गामा के तो पूरे परिवार को नौकरी मिल गई तो माइनस वन परसेंट बेरोजगारी की दर हो गई, तो इनके लिए रोजगार सिर्फ इनके अपने ने, उनके शायद हमारे नेताओं की दूर की नजर कमजोर है, पास में गामा जी रहते हैं तो उनके परिवार में माइनस वन बेरोजगारी है तो वही उन्हें दिख रही है।
हम्म। आगे आओ, आगे आओ, आगे आओ, आगे आओ। हम्म, देखो ये भी आपके साथ है कुछ।
आईटीआई तो भाई जी इसलिए बंद कर दी, अगर आईटीआई करेंगे बंदा तो पुल कैसे गिरेंगे फिर इनके,
बिल्कुल सही बात है,
अच्छा,
बताओ।
सारे फ्लाईओवर तो लड़खड़ा रहे।
बिल्कुल।
हम मुस्कुरा रहे हैं किनारे किनारे पर।
मैं शिक्षा में बोल हाँ शिक्षा में बोलना चाहता हूँ कि शिक्षा में जो सारे कॉलेज तो बंद हो गए, तो इसीलिए आम पार्टी सब कुछ फ्री करना चाहती है कि शिक्षा में शिक्षा भी फ्री है वहाँ पे।
अच्छा, एक एक चीज, एक चीज यहाँ पर, यहाँ पर जितने लोग खड़े हैं, मुझे लगता है मिनिमम मिनिमम एजुकेशन सबने ली है। हाई स्कूल मतलब उत्तराखंड में कहीं ना कहीं शिक्षा की तो कमी नहीं है, है ना? हाँ जी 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 जी, आम आदमी पार्टी कुछ कहना
आप इधर भी देखिए, शिक्षा शिक्षा एक ऐसा विषय है जिस पर कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए।
जी। हम्म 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 हम्म
हमने ये एक गैर राजनीतिक विषय है। अगर शिक्षित होंगे तो सबके बच्चे होंगे, उसमें ऐसा नहीं है कि भाजपा के कार्यकर्ताओं के बच्चे पढ़ेंगे या आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के बच्चे पढ़ेंगे या आम आदमी के बच्चे नहीं पढ़ेंगे।
हम्म हम्म जी बिल्कुल, बात बिल्कुल सत्य है, सत्य है।
और और दिल्ली के अंदर बगैर इस पर हम राजनीति नहीं करना चाहेंगे, लेकिन जो हालात थे, बुरे हालात पूरे देश के अंदर, शिक्षा के अंदर, सरकारी स्कूलों के अंदर, एक क्रांतिकारी बदलाव आया दिल्ली के अंदर और पूरे विश्व के अंदर जो क्रांतिकारी बदलाव दिल्ली के स्कूलों में आया, आज वहां का शिक्षा का स्तर, एक सरकारी स्कूल में के जो गरीब बच्चा है वो भी आज फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहा है, उसको भी आज कंप्यूटर एजुकेशन मिल रही है और तमाम सुविधाएं मिल रही हैं।
हम्म हम्म
और आज दिल्ली के सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूल से बेहतर हो गए।
दिल्ली के ऊपर ही बताना चाहूँगा कि वहाँ पे शिक्षा की जो स्थिति है, 980 स्कूल शीला जी के टाइम पे थे वहाँ पे, जो बेसिक शिक्षा के थे और बहुत अच्छे स्कूल्स थे। उसके बाद इन्होंने मात्र 30 स्कूल बनाए और बाकी आगे की बहुत बड़ी चीज़ें हैं। और दूसरा, मैं प्रदेश सरकार से एक प्रश्न पूछना चाहूँगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, एक, एक चीज, आप इनको घेर रहे हैं, मान लो आपकी 25 सीटें आ जाती हैं और 10 इनकी हो जाती हैं, क्या इनका साथ लोगे?
देखिए, वो भविष्य की बात है, मेरी बात सुनिए।
नहीं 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 नहीं, जवाब देना पड़ेगा।
अब मेरी नहीं, मैं जवाब देता हूँ, पहले आप मेरी पूरी जो मैं बात कर रहा हूँ, आपने
नहीं, आप आज इनकी बातों से सहमत नहीं हो, इनके साथ कैसे सहमत हो जाओगे कल?
ठीक है, अभी
क्योंकि ऐसी ऐसा देखा जा रहा है कि ऐसा समीकरण देखा जा रहा है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं मुझे आप मुझे एक, एक बार बताइए, अब ये पच्चीस सीटें आएंगी या दस सीटों की हमें जरूरत पड़ेगी, वो प्रदेश की जनता तय करेगी, वो हम बैठ के यहाँ तय नहीं कर सकते।
जी
मैं तो
प्रदेश की जनता कैसे पूछती तो हो ही नहीं आप जनता से। जनता से कहा, जनता से कभी किसी ने पूछा कि भाई कितनी सीटें चाहिए? कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं।
हम, हमारा क्वेश्चन पूरा होने दीजिए ना। क्या गरीब का बच्चा एक डॉक्टर नहीं बन सकता? आज सत्तर सत्तर हजार रुपए की जो फीस हुआ करती थी उसे साढ़े चार लाख कर दिया। जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज थे दस गुना तक बढ़ोतरी कर चुके हैं इस प्रदेश में, जबकि हाई कोर्ट की डायरेक्शन आई थी और उस हाई कोर्ट की डायरेक्शन को भी इन्होंने मानने से इनकार कर दिया। और और, और शिक्षा मतलब कि आज एक गरीब आदमी के बच्चे के लिए शिक्षा बहुत महंगी हो गई।
चलिए चलिए, मतलब शिक्षा का मॉडल कहीं ना कहीं तक उनसे लोग सहमत भी हैं। शिक्षा जी, आप अपना सवाल लीजिए जल्दी जल्दी।
सर यहाँ पे शिक्षा की बात हो गई है, स्वास्थ्य की बात हुई है, विकास की बात हुई है, पर मेरा सर भाजपा सरकार से जो है कि ये सवाल है कि पिछले पाँच साल से वैसे तो ये कहते हैं किसानों की आय दुगनी करनी है, चुगनी करनी है, पर समझ नहीं आता। हमारे शुगर मिल डोईवाला में पिछले पाँच साल से बीजेपी की सरकार है, इन्होंने गन्ने किसान का एक रुपए तक नहीं बढ़ाया, जबकि इससे पहले कांग्रेस सरकार थी तो कहीं ना कहीं दस रुपये बीस रुपये कुछ भी था, साल के हिसाब से बढ़ोतरी होती थी, पर पिछले पाँच साल से इन्होंने एक रुपये नहीं बढ़ाया,
चलो, गन्ने गन्ने का गन्ने का मूल्य नहीं बढ़ा, जनता की बड़ी नाराजगी, जो जिस क्षेत्र में रहता है जिससे उसका घर चलता है उस पर आपने ध्यान नहीं दिया।
कुछ भी नहीं किया।
देखिए, ये किसानों के हित वाली पार्टी है, उनकी सरकार है। हमारे साथी कह रहे थे कि कांग्रेस की कांग्रेस की सरकार ने पैसे नहीं बढ़ाए। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि डोईवाला के इतिहास में पहली बार हुआ है कि 200 करोड़ रुपए की एक मुश्त किस्त पिछली दी है और अभी जाते हैं अभी 146 करोड़ रुपया पिछले सत्र का पूरा बकाया भुगतान कर दिया है। पहली बार डोईवाला के इतिहास में हुआ है। तो ये किसानों की सरकार और किसानों के बारे में सोचती है।
इनसे पूछिए क्या इन्होंने अपनी जेब से पैसा दिया? वो किसान ने अपना गन्ना डाल रखा था, उसका पेमेंट हुआ उसको।
जी बिल्कुल बिल्कुल। किसान बाईस बाईस घंटे मिल में रहे। छोटा सा सवाल, अब समय का अभाव है, समय का अभाव है।
गन्ने का जो पेमेंट जो है, जो बताया है माननीय पूर्व राज्य मंत्री जी ने हमारे कि गन्ने का जो है 22 करोड़ रुपए या 15 करोड़ रुपए जो दिया गया है भुगतान, मैं पूछना चाहता हूं कि कितना समय उस भुगतान के लिए लिया है हमारी चीनी मिल ने, किसानों का भुगतान करने के लिए कितना समय लिया है और कितनी हमारी माननीय उच्च न्यायालय की गाइडलाइन है, क्या आप बता सकते हैं कितने वक्त में देने की गाइडलाइन और
ये ये भाई साहब आप आगे आगे जल्दी आइए। फॉलो नहीं हुई, नहीं हुई है। जी आप बोलिए।
देखिए भाई साहब, उत्तराखंड बने हुए 20 साल से ज़्यादा हो चुके हैं
कितना समय इन्होंने लिया है?
जी
और 20 साल से ज़्यादा में कांग्रेस और बीजेपी ने ही राज किया है और हर पाँच साल भी ये पूरे नहीं कर पाते, बस सिर्फ मुख्यमंत्री बदलने का काम कर पाते।
हाँ जी, हाँ जी। नहीं वो तो समझ गया वहाँ आगे मुद्दा मुद्दा बताइए, मुद्दा बताइए।
और उसके देखिए देखिए वो जो वो जो पेंशन लगती है वो जनता के पैसों से ही जाती है। जो इन लोगों को जो पेंशन का वो भी एक जनता पे बोझ पड़ता है उस चीज़ का भी ना।
सर एक सवाल मेरा सर नेताजी से है।
वो वो बोझ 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 समझ में आया, समझ में आता है वो बोझ।
सर इन्होंने कहा है कि इस साल भारतीय जनता पार्टी ने जो सबसे पहले पेमेंट कर दिया है, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि क्या इन्होंने अपनी जेब से पैसा दिया है?
नहीं, कोई अपनी जेब से नहीं देता, सब आपका पैसा
अभी किसान किसान की बात हो रही थी और किसान की बात होना चाहिए क्योंकि वो बेईमानी होगी। बोरा जी कह रहे हैं कि बीजेपी किसान की हितैषी है। मैं पूछना चाहता हूं बीजेपी से, 700 किसान शहीद हो गए सीमाओं पर, 9 महीने से ज्यादा किसान बैठे हैं। अगर आप किसान के हितैषी हैं तो 3 काले कानून वापस क्यों नहीं ले लेते? जो गन्ना किसानों के पैसे
चलिए चलिए, इन काले कानून की बात हो रही है तो अब अब हमारे प्रोग्राम का अंत होने का समय आ गया है। हम आपके मुद्दे बार बार उठाते रहेंगे, इसी तरह से जनता से सवाल पूछते रहेंगे। आपका सवाल मैं ले चुका हूँ।
सवाल पूरा नहीं माननीय पूर्व राज्य मंत्री जी ने बता दिया था कितना भुगतान गन्ने का कर दिया है।
जी जी आप चले
सवाल जो पहले मेरे भाई ने किया था वो सवाल ये था कि पिछले पाँच साल में गन्ने की कीमतें कोई एक रुपया नहीं बढ़ाया गया।
बढ़ाया जी, क्यों नहीं, क्यों नहीं गन्ने की कीमतें बढ़ाई आपने?
ऐसा है, हमारे किसानों की जो मुख्य मांग थी, क्योंकि कांग्रेस के समय से ये जो डोईवाला शुगर मिल हजारों करोड़ों रुपए के जो है उसमें कर्जे पे दबी हुई है, इसको इससे उबारने का कार्य किया तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने।
देखिए देखिए कोई भी कोई भी सरकार हो, कोई भी मानने को तैयार नहीं होता है कि उन्होंने काम नहीं किया, ठीक है। तो अब हमारे प्रोग्राम का तो अब हमारे समय का अभाव और बैटरी का भी अभाव है, तो हम लोग इस प्रोग्राम को यहीं अंत करने जा रहे हैं। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने अपने मुद्दे रखे, अपनी बातें रखी, इसी तरह से आप अपनी सरकार भी चुने। तो इसके साथ लास्ट में सब भारत माता की, भारत माता की। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। देखते रहेंगे आज किस्सा कुर्सी का मुद्दा है, सड़क का, सुरक्षा का, स्वास्थ्य का, रोजगार का।
दिल्ली के लिए सारी यात्रा फ्री है, यहाँ से अगर देहरादून तक जाना पैंतीस रुपए महिला उसका किराया।
इन्होंने गन्ने किसान का एक रुपए तक नहीं बढ़ाया।
आपने, आपने एग्रीमेंट ही ऐसे की है, अपनी बिजली आपने पहले बांट दी, फिर ऊपर वहां से खरीद रहे हो।